नमस्कार दोस्तों, आपने mutual fund में निवेश तो कर दिया, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि आपने जिस प्लान का चुनाव किया है वो किन किन कंपनियों में निवेश करता है, किन किन सिक्योरिटी को पिक करता है। तो अगर आपको नहीं पता है तो ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अपना पैसा लगा रहे हो तो पता होना चाहिए कि वो किन किन सिक्योरिटीज़ में निवेश कर रहा है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम ट्रैक कर सकते हैं कि कोई फंड किन किन सिक्योरिटीज़ में निवेश कर रहा है। तो चलिए सीधे चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और धन एप्लीकेशन के माध्यम से देखना सीखते हैं। तो सबसे पहले आपको धन एप्लीकेशन में जाना है। अगर आपके पास धन एप्लीकेशन नहीं है, आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, लिंक मिलेगी, ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन करके आप पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लीजिएगा। फिर आप इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, आपको यहाँ पे आना है mutual fund पे, ठीक है। होम से यहाँ पे आपको mutual fund पे आना है। जैसे आप mutual fund पे आएंगे, आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाना है, यहाँ हाई रिटर्न दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप हाई रिटर्न पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बहुत अलग अलग एमसीज दिख जाएंगे। जिस भी एमसीज में आपको निवेश करना है, मान लीजिए आपको Nippon India large cap fund में निवेश करना है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको होल्डिंग्स पे क्लिक करना है। होल्डिंग्स पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं कि निप्पॉन ने किस में किस में पैसा लगाया है, ठीक है, तो और कितना परसेंट लगाया आप ये भी देख सकते हैं। तो ये सारी सिक्योरिटीज़ आपको देखने को मिल गई। आप यहाँ मोर पे क्लिक करेंगे तो और भी ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इन सारी कंपनियों में निप्पॉन इंडिया निवेश करती है, पैसा लगाती है और कितने परसेंट पैसा लगाती है आप देख सकते हैं। सबसे कम पैसा इसने जिसमें लगाया है वो लगाया है आपका ग्रासिम वगैरह में, ठीक है, ग्रासिम में, डिलीवरी लिमिटेड में, इंडियन रेलवे कैटरिंग में, ठीक है, इनमें सबसे कम पैसा लगाया है। और मेजर जो सबसे ज़्यादा पैसा इसने लगाया है वो आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा पैसा इसने लगाया है Nippon India large cap direct growth में and HDFC bank limited में, ठीक है। आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगा कि यहाँ पर एसेट एलोकेशन जो है इसका कितने का, और यहाँ कैश होल्डिंग 1.67% इसने कैश में पैसा रखा है। यहाँ देख सकते हैं इक्विटी में 98.33% इसने पैसा रखा है, जबकि कैश में 1.67% पैसा रखा हुआ है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि जब कोई फंड मैक्सिमम एसेट अपना इक्विटी में लगाता है तो वहाँ रिटर्न के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, लेकिन उसके अपेक्षा रिस्क भी यहाँ पे थोड़ा सा इन्वॉल्व हो जाता है। अब सेक्टर वाइज देखेंगे कि किन सेक्टर में कितना इसने पैसा लगाया है, तो आप सेक्टर होल्डिंग देख सकते हैं। यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस में 33.82% पैसा इसने लगाया हुआ है। अदर सेक्टर में आप देखेंगे 26.33% है, जबकि कंज्यूमर साइक्लिकल में 10.61%, टेक्नोलॉजी में इसने 10.15% लगाया है और कंज्यूमर डिफेंसिव में 9.85 लगाया है। और भी ज़्यादा डिटेल देखने के लिए आप मोर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे और भी आप देख सकते हैं कि किन किन सेक्टर में कितना पैसा लगाया गया है। जैसे इंडस्ट्रियल में 9.62%, एनर्जी में 6.49%, यूटिलिटी में 6.43%, बेसिक मटेरियल में 5.86 परसेंट, हेल्थ केयर में 4.25 परसेंट और कम्युनिकेशन सर्विस में 1.24 परसेंट। अब इतने अलग अलग सेक्टर में पैसा लगने का फ़ायदा ये होता है कि कोई एक सेक्टर अगर खास टाइम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है तो उसी सेम टाइम में दूसरा सेक्टर अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा होता है। तो आप समझ गए होंगे कि कैसे हम चेक करते हैं। अब जैसे हमने निपोन इंडिया लार्ज कैप का चेक किया, आप इसमें से किसी का भी चेक कर सकते हैं, आप आईसीआईसीआई का भी चेक कर सकते हैं या फिर आप इन्वेस्को का भी चेक कर सकते हैं। सबके चेक करने का प्रोसेस बिल्कुल सेम होता है। इस पर सबसे पहले क्लिक करना है, फिर होल्डिंग पे जाना है और यहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।